नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं airtel कंपनी के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, airtel और रिलायंस Jio भारत के अंदर दो मेजर telecom कंपनी है। हालांकि वोडाफोन आइडिया भी काफ़ी बढ़िया telecom कंपनी है, लेकिन उनके सब्सक्राइबर बेस के मामले में airtel और रिलायंस Jio काफ़ी आगे है। दोस्तों, airtel का जो मार्केट वैल्यू है वो रिलायंस Jio से काफ़ी ज़्यादा है। जी हाँ दोस्तों, सुनकर आपको ये हैरानी लग रहा होगा, लेकिन 2022 फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो परफॉर्मेंस airtel ने यहाँ पर दिखा है, उसके बाद airtel का जो मार्केट वैल्यू है वो रिलायंस Jio से भी बढ़िया है। मतलब जो इन्वेस्टर्स है वो airtel के ऊपर ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहा है अपने परफॉर्मेंस को देखकर as compare to Reliance Jio. कौन सा कंपनी का मार्केट शेयर कितना है, वोडाफोन आइडिया भी कौन से स्टैंड के अंदर यहाँ पर रहते हैं, इसके बारे में पूरा डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, हमारे और आपके चैनल Tech Scan पर चल रहा है एक मेगा गिव है, जहां पर आपको मिलने वाला है एक ब्रांड न्यू OnePlus 9। किस तरीके से आप इस फोन को जीत सकते हैं, गिव के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला जो लिंक है वो गिव वाले वीडियो का लिंक है, उस वीडियो को देखिए, टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो कीजिए और गिव के अंदर पार्टिसिपेट कीजिए। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करता हूं तो airtel रिलायंस Jio से काफ़ी आगे है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स की बात करता हूं, जिससे डिटेक्ट होते हैं कि एक कंपनी का जो कस्टमर्स है वो कितना ज़्यादा लॉयल है, कितना फ्रीक्वेंटली कस्टमर्स रिचार्ज करते हैं और कंपनी का कितना फ़ायदा होते हैं। airtel का ARPU last quarter of financial year 2022 के अंदर एक सौ अठहत्तर रुपये, वन सेवेंटी एट रुपये है, जहां पर रिलायंस Jio का ARPU one sixty eight रुपये है। इससे पहले एक बार भी ऐसा सिचुएशन नहीं आया कि रिलायंस Jio airtel के ARPU को क्रॉस कर दिया है। airtel का मेन टारगेट है कि ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर अपने से ऐड नहीं करना है, हम वही सब्सक्राइबर को ऐड करेंगे जो हमारे साथ लॉयल रहेंगे और हमारे जो सर्विस है वो बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ करेंगे, और इसी कारण से airtel का जो ARPU है वो दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। उसी के साथ जो VLR report है, VLR report का मतलब है जो एक्टिव सब्सक्राइबर है वो कितना है। फॉर एग्जाम्पल, आपने हो सकता है कि कभी ना कभी रिलायंस Jio के सिम कार्ड को खरीदा होगा, दो तीन महीने यूज़ किया होगा, उसके बाद रिचार्ज नहीं करवा है, तो जब से आप रिचार्ज नहीं करवाए तब आप रिलायंस Jio के इनएक्टिव सब्सक्राइबर बन गए। तो ये जो एक्टिव और इनएक्टिव सब्सक्राइबर के कैलकुलेशन है ये मेनली VLR report की मदद से होते हैं। तो airtel का VLR report के अंदर 98% जो वो एक्टिव सब्सक्राइबर है, मतलब अगर आप 100 लोग airtel के सिम कार्ड को खरीदते हैं उसमें से 98 ऐसे लोग हैं जो कंटिन्यूअसली और फ्रीक्वेंटली airtel के सिम कार्ड के ऊपर रिचार्ज करवाते हैं। अगर मैं रिलायंस Jio की बात करता हूं तो आज से तीन चार महीने पहले रिलायंस Jio के जो एक्टिव सब्सक्राइबर था वो 78% के आसपास था। मतलब 100 लोग अगर रिलायंस Jio के सिम कार्ड को खरीदे हैं वहाँ पर 78 मतलब 78 लोग ऐसे हैं जो फ्रीक्वेंटली रिचार्ज करते हैं।
हालांकि आज के डेट के अंदर उसका जो वैल्यू है वो थोड़ा बढ़ गया है, 93 या 94% के आसपास है। तो यहाँ पर रिलायंस जियो सिग्निफिकेंटली ग्रोथ यहाँ पर तो कर रहा है, लेकिन अगर मैं टोटल एक्टिव सब्सक्राइबर की बात करता हूँ वो airtel उससे ज़्यादा है। तो ब्रांड फाइनेंस की तरफ से तीनों कंपनी मतलब रिलायंस Jio, airtel और वोडाफोन आइडिया, तीनों कंपनी का जो वैल्यू है उसे यहाँ पर कैलकुलेट किया गया है और वो हमारे पास निकल के आए हैं। अगर मैं airtel के ब्रांड वैल्यू की बात करता हूँ जिसका टोटल ब्रांड वैल्यू है 7.7 बिलियन डॉलर, 7.7 बिलियन डॉलर। अगर मैं jio की बात करता हूं तो उनका वैल्यू है 5.1 बिलियन डॉलर। और अगर मैं वोडाफोन आइडिया कंपनी की बात करता हूं तो सबसे कम है उसका ब्रांड वैल्यू जो है 767 मिलियन डॉलर। तो कहाँ वोडाफोन आइडिया है और कहाँ airtel है, 10 गुने से भी ज़्यादा यहाँ पर airtel का जो ब्रांड वैल्यू है वो हमारे पास निकल के आए हैं। दोस्तों airtel का परफॉर्मेंस मतलब बिजनेसिंग परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। हालांकि अगर मैं अपलोडिंग डाउनलोडिंग स्पीड और ओवरऑल सर्विस क्वालिटी की बात करता हूं तो वहां पर मैं एकदम सुपीरियर लेवल का तो बिल्कुल भी नहीं कह सकता, क्योंकि मैं खुद एक्सपीरियंस किया हूं, आपके साथ भी वो शेयर किया हूं। लेकिन अगर मैं ओवरऑल ब्रांड वैल्यू की बात करता हूँ मतलब ऑपरेशनल बिजनेसेस की अगर मैं बात करता हूँ तो पूरे चीज़ को मद्देनजर रखते हुए जो मेनली इन्वेस्टर्स है वो airtel के ऊपर ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहा है, क्योंकि airtel का जो ब्रांड वैल्यू वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गया है अगर मैं पिछले साल की परफॉर्मेंस की बात करता हूँ। हालांकि अगर मैं टोटल सब्सक्राइबर बेस की बात करता हूँ तो रिलायंस जियो के टोटल सब्सक्राइबर बेस तो ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन airtel उतना ज़्यादा पीछे नहीं है। और एक्टिव सब्सक्राइबर के मामले में तो airtel का अमाउंट जो है वो रिलायंस जियो के ऑलमोस्ट बराबर है। मतलब कंपनी रेवेन्यू की अगर मैं बात करता हूं तो airtel काफ़ी ज़्यादा पैसे कमा रहा है as compare to Reliance Jio. कौन सा कंपनी आपके एरिया के अंदर सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस यहाँ पर देते हैं, डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।